हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ, ये है Mahindra Scorpio N. देख सकते हो आप लोग, बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं नई वाली महिंद्रा स्कॉर्पियो में। तो मैं आज आपको रिव्यू के साथ साथ इसके टॉप फाइव फीचर भी बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। जो लोग वीडियो पर नए आए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। देख सकते हो नया वाला महिंद्रा का लोगो चेंज कर दिया गया है। पहली बात तो इसमें जो ओल्ड वाली स्कॉर्पियो आती थी, जिसको हम अभी स्कॉर्पियो क्लासिक के नाम से जानते हैं, उसमें महिंद्रा का लोगो पुराना वाला आता था। लेकिन अभी जो नई वाली स्कॉर्पियो में इसमें हमें नया वाला लोगो चेंज और बहुत अच्छा लुक में देखने को मिल जाता है। लेकिन भाई पहले से बहुत ज़्यादा बड़ी दिखती है ये और प्रीमियम फील दे दी गई है। और इसके जो फीचर हैं वो भाई फुल्ली ऑटोमेटिक और डिजिटल कर दिए गए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑल पावर विंडो कर दी गई हैं। पहले भी आती थी लेकिन अभी इन्होंने डोर हैंडल और जो इसका म्यूजिक इंफोटेनमेंट है वो बहुत बढ़िया दे दिया गया है। और इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन देखने को मिल जाता है इनके जो टॉप मोस्ट वेरिएंट लाइन आ जाते हैं उनमें। और काफ़ी अच्छी सीट हैं जिनमें आपको बहुत से कम से कम पसीना आएगा और आएगा ही नहीं। कूलिंग एसी की बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और सीट आप यहाँ पे इलेक्ट्रिकली अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, देख सकते हो। फुट रेस्ट बहुत बढ़िया है और आपके सामने ऑटोमेटिक और मैनुअल की चॉइस रहती है, आप कोई सा भी वेरिएंट प्रेफर कर सकते हो। और आगे बढ़ते हैं, स्टीयरिंग पे हमें बहुत सारे कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पे हमें डोर हैंडल मिल जाता है पकड़ने के लिए, जिससे आप गाड़ी में आसानी से चढ़ सकते हो क्योंकि थोड़ी सी हाइट ज़्यादा है गाड़ी की। और साइड में हमें एक ग्लव बॉक्स मिल जाता है जहाँ आप अपनी टोल वगैरह की पर्ची, छोटे मोटे कार्ड वगैरह रख सकते हो। और ये आपके सामने ऑटोमेटिक वेरियंट है, इस करके इसमें हमें गियर दूसरे टाइप का देखने को मिल जाता है। डे और नाइट दोनों मोड देखने को मिल जाते हैं। एक और अच्छी चीज़ है, जो इसकी लाइटिंग है वो वाइट लाइट कर दी गई है। पहले थोड़ी सी अलग आती थी, छोटी छोटी सी गोल गोल लाइट आती थी, लेकिन अभी इन्होंने चेंज कर दी गई है। सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है इसमें हमें, और ऊपर माइक मिल जाता है। माइक के जस्ट ऊपर हमें सनरूफ देखने को मिल जाती है, नॉर्मल वाली सनरूफ है। और इसमें पैनारोमिक सनरूफ अभी नहीं आई है, बाकी नेक्स्ट जनरेशन अभी नेक्स्ट आने वाली है, वो उसके लिए मैं आपके पास जल्दी से जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। लेकिन भाई स्पीकर है, साउंड सिस्टम बहुत अच्छा है इसका। चार चार आठ आठ दस के आसपास स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। और यूएसबी सी टाइप और यूएसबी नॉर्मल वाली केबल देखने को मिल जाती है। और हमें डैशबोर्ड पे ज़्यादातर कंट्रोल्स मिल जाते हैं और एक बहुत बड़ा टच स्क्रीन मिल जाता है। और आपको दिखाऊंगा एसी वेंट है, पहले पहले आते थे बीच में, लेकिन अभी इन्होंने साइड साइड में कर दिए गए हैं। ऊपर हमें काफ़ी बड़ी रूफ ग्रिल मिल जाती है, क्रोम की फिनिशिंग देख सकते हो आप लोग, पहले से ही आ रही है, कंपनी से ही क्रोम की फिनिशिंग आ रही है। आपको गाड़ी लेने के बाद अगर आप जेड फोर, जेड सिक्स या फिर जेड एट तक, एल तक जाते हो, आपको कंपनी से लेने के बाद कोई भी काम कराने की ज़रूरत नहीं है। और आगे बढ़ते हैं हम पीछे भाई ये आपके सामने वेरिएंट खड़ा है, ये सेवन सीटर है, देख सकते हो। ऐसे सीट फोल्ड हो जाती है, दो लोग पीछे आसानी से बैठ जाते हैं, चाहो तो तीन भी बैठ सकते हैं, तीन पीछे तीन इधर और दो आगे, छः दो आठ लोग बहुत कंफर्ट तरीके से बैठ जाएंगे। और ज़्यादा है तो दो पीछे तीन बीच में और दो आगे, सात लोग तो बहुत ही आसानी से बैठ जाएंगे। और इतने लोग बैठने के बावजूद भी भाई बहुत अच्छी जगह बच जाती है। तो ये सीट, ये फीचर है और इसमें कैप्टन सीट वाला भी वेरिएंट देखने को मिल जाता है। और भाई पीछे हमें यहाँ पे ब्लोअर बढ़ाने का कम करने का ऑप्शन मिल जाता है, ये देख सकते हो। दो एसी वेंट मिल जाते हैं, पीछे हमें चार्जिंग पॉइंट भी अवेलेबल है। और भाई बीएचपी की बात करें तो 200 बीएचपी पावर जनरेट कर देती है। ये पीछे से इंटीरियर दिखा रहा हूँ मैं आपको, सनरूफ एक बार फिर से दिखा रहा हूँ। नॉर्मल वाली सनरूफ मिलती है और आपको ये अपने हाथ से खोलना पड़ेगा, बाकी ऑटोमेटिक है, सिंगल पुश या पुल करोगे बंद और खुल जाएगी आसानी से, बहुत ही अच्छे। और ये बीच में हमें एक आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसमें आपको दो कप होल्डर या फिर दो छोटी-छोटी पानी की बोतल रखने की जगह या फिर कैन वगैरह आप आसानी से रख सकते हो। कंफर्ट बहुत अच्छा है। सिटिंग कैपेसिटी Mahindra Scorpio की पहले से ही बहुत अच्छी आती है, लेकिन अभी इन्होंने और ज़्यादा बढ़िया कर दी गई है। लेग रूम आपके सामने है, देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया लेग रूम देखने को मिल जाता है। और भाई एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, इसमें स्पेस बहुत अच्छी है। पहले वाली में भी स्पेस थी लेकिन इसमें मुझे थोड़ा ज़्यादा लग रही है। आपको महिंद्रा स्कॉर्पियो कौन सी वाली पसंद है, ये वाली या फिर स्कॉर्पियो क्लासिक, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इंजन सीसी की बात करते हैं तो 2200 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट गाड़ी में अवेलेबल हैं। जो टेल लाइट है पहले छोटी आती थी दो, लेकिन अभी इन्होंने बड़ी कर दी गई हैं, ऊपर बॉडी के ऊपर तक चली जाती है। पीछे स्कॉर्पियो एन की ब्रांडिंग की गई है और पीछे हमें सेंसर वगैरह सारा कुछ देखने को मिल जाता है, देख सकते हो। साइड प्रोफाइल लुक आपके सामने है। पांचों टायर में हमें एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। आपको एक बार गाड़ी लेने के बाद कुछ भी काम कराने की ज़रूरत नहीं है। पीछे हमें शार्क फिन एंटीना मिल जाता है जिससे गाड़ी की लुक और अगर आप एफएम वगैरह या कुछ भी चलाते हो जिससे नेटवर्क वगैरह का काम है तो वो बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपर वर्क करता है। और भाई साइड प्रोफाइल लुक की बात करें, बैक लुक से बात करें और अगर फ्रंट लुक की बात करें तो भाई साइड प्रोफाइल चारों की चारों लुक बहुत ज़बरदस्त हैं और ऑल ओवर इंटीरियर बहुत बढ़िया है। फीचर बहुत अच्छे अच्छे दे दिए गए हैं। और मैंने आपको बताया इसकी प्राइस रेंज भी काफ़ी सही है, लगभग साढ़े बारह लाख से लेके बीस लाख तक अलग-अलग वेरिएंट चला जाता है। बाकी अलग-अलग सिटी के हिसाब से, दिल्ली के हिसाब से और दिल्ली एनसीआर के हिसाब से, अलग-अलग जगह के हिसाब से पाँच दस हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ता रहता है। ये मैं आपको एक्स शोरूम प्राइस बता रहा हूँ, साढ़े बारह लाख से लेके बीस लाख तक चली जाती है। डब्लू एन डब्लू से लेके लगभग बात करें हम इसकी तो देख सकते हो आप लोग कई सारे वेरिएंट हैं।
जेड फोर है, जेड एट है, जेड एट एल है और ये नई ब्रांडिंग की गई है। पहले पहले आती थी एस सीरीज़ आती थी, लेकिन अभी इन्होंने जेड सीरीज़ निकाल दी गई है। सनरूफ मिल जाती है, ड्राइवर और एम I D display बहुत अच्छी है और 12 स्पीकर थ्री sound system देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हो आप लोग, इंटीरियर बहुत प्यारा बना दिया गया है पहले से। अभी आपके लिए मैं जल्दी से एक फुल रिव्यू ब्लैक नई वाली स्कॉर्पियो का लेके आने वाला हूँ। वीडियो आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। फ्यूल टैंक की बात कर देता हूँ मैं आपको, तो 57 लीटर का ह्यूज फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। पावर स्टीयरिंग मिल जाती है, पावर विंडो मिल जाती है, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, ड्राइवर पैसेंजर एयर बैग मिल जाता है और एलॉय व्हील अवेलेबल है ही गाड़ी में, हमें बाहर से डलाने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहो तो चेंज भी करा सकते हो। और भाई परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है गाड़ी की और नंबर ऑफ सिलेंडर चार मिल जाते हैं, वॉल पर सिलेंडर भी चार मिल जाते हैं इसमें। ऑटोमेटिक मैनुअल दोनों अवेलेबल हैं। रेयर व्हील ड्राइव है, फोर बाई फोर भी वेरिएंट इस हमें हमें देखने को मिल जाता है। फोर बाई फोर पहले आता था स्कॉर्पियो में, लेकिन बीच में डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, फिर से अभी चालू कर दिया गया है। आपको कैसा लगता है फोर बाई फोर, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद, बहुत बहुत सब्सक्राइब जरूर करें।